स्वागत है आप सभी का एलेक्टिक मैन यूटूब चैनल पर दोस्तों अगर आपको घर में एक्सटेंडर बोर की आउसकता पड़ रही है और आप उसे घर पर ही बनाना चाहते हैं तो बहुत ही एजी कनेक्शन बताऊंगा आज आपको दोस्तों आप बाजार से यह सामान अ इससे अगर आपको थोड़ी सी भी नोलिज नहीं है इलेक्टिक की तो आप इसको कनेक्शन को कर सकते हैं बहुत ही इजी दोस्तों सबसे पहले हमें यहां पर यह ख्याल रखना है कि जिस तरफ एल लिखा होता है वह लाइन होती है और जिस तरफ एन लिखा होता है वह नू तो हमें एन को ही मास्टर मानना पड़ेगा एन मतलब नूटल एल मतलब लाइन अब दोस्तों जो नूटल होता है नूटल को तो हम डायर्ट भी दे सकते हैं लेकिन लाइन को हमें स्विच के थुरू ही देना पड़ेगा इसका स्विच इस तरफ है और उसका स्विच उस त स्ट्रिप कर लेंगे यहां से तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसकी मदद से मैंने काफी इजी इसको स्ट्रिप कर लिया है अब अब हमें क्या करना है दोस्तों अब हमें यहां से न्यूटल यहां पर एन लिखा है ना तो दोस्तों यहां से हम न्यूटल लेंगे आप मैं थ पहले यहां से 1 यह यहां से एक बार को एसे रफ Nelson आप लेंगे इस तरह से अब दोस्तोर इसको मैं यहां से काट लेता हूं इर को की कि कि इसको जोपिए लेगण दोस्तों अब दोस्तों जीसमें से और यह काटता है मतलब जो मुझे न्यूटल जोड़ना है मैं उसको छील लूँगा यहां पर आप देख सकते हैं दोस्तों मैं इसको बड़े ही इजी छील कर इस तरह से दोस्तों यह जरूरी नहीं कि आप न्यूटल इसी तरफ से ले या इसी तरफ से आप किसी भी तरफ इसमें जोड़ सकते हैं वो आपकी एक्षा होगी कि आपको जोड़ना किस तरफ है जिस तरफ आपको सहुलियत लगे आप उस तरफ जोड़ सकते हैं ऎसे तरफ जोड़ रहा हूँ यहां पर एजी मैंने इसको इस तरह से टायट कर दिया है अब दोस्तों यहां पर जो दूसरा तार था जो मैंने पहले ही ना पता अब उसको इस तरफ यहां पर लगा दिना है थोड़ा सा दोस्तों इसको घुमा लेंगे अब दोस्तों बारी है हमारी लाइन की कि हमें लाइन किस तरह देनी है यहां पर तो हम सबसे पहले यहां पर एक वायर यहां से पहले नाप लेंगे इसको लगभग इतना हमें वायर काट लेना है अब दोस्तों इतना ही एक और काटेंगे जितना लंबा भी यह काटा है दोस्तों एक इतना ही काट लेंगे अब मैं दोनों वायर को शील लेता हूं दोस्तों दोस्तों अब बारी है लाइन वायर लगाने की तो मैं सबसे पहले इसमें यहां पर इसको टाइट कर लेता हूं अब दोस्तों यहां से इसमें यहां पर टाइट करना है तो थोड़ा सा इसको इस तरह से बैंड कर लेंगे और बैंड करने के बाद दोस्तों इसको घुमाना आवश्यक होता है ताकि वायर एक जंगा बंद जाएं इदर उदर ना फेलें और इस तरह से दोस्तों इजी इसको इसमें टाइट कर देंगे यहां पर और दोस्तों आप इसका पेंच टाइट करते वक्त इस चीज का भी ध्यान रखें कि इसके ऊपर जो यह प्लास्टिक सील्ड होती है आप प्लास्टिक की बोलीजिए यह वैसे पोलीमर होता है अगर यह बोल्ट के बीच में आ गई तो यह सही काम नहीं करेगा मतलब कोपर वायर ही टाइ प्लास्टिक ना होकर यहां पर टाइट हो जाए इतनी दूरी पर तो यहां पर इसका वायर का कॉंटैक्ट नहीं रहेगा और इसी वजह से इसके अंदर क्रेंट फ्लो नहीं होगा तो इस चीज का खास दियान रखें कि कोपर वायर पर ही जो पेंच है या बोल्ट है वो इ देखो दोस्तों मैंने यहां पर एक गलती करती है मैं उसके लिए माफ पीचा घ़िंगा मैंने पहले वायर को नाप लिया था लेकिन मेरे से गलत़ी бег कि मुझे यहां तक यहां से यहां लाना चीजह था तो मेरे से गलती यह उगई उसके लिए माफी चाहता हूं मैं चोग करके काटूंगा मैंने यहां से यह ध्यान नहीं दिया इसको काट लिया थोड़ा सा लंबा कटे गाई है इसको काट के छी लेता हूं जल्दी से समय खराब नहीं करूंगा आप लोग होगा कि इस तरह से घुमाया कि ताकि इसके वायर एक जंगा बंद जाएं और दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यह लाइन में ही जाएगा करें है जो हो गया बहुती इजी अब दोस्तों बारी है हमारा जो लाइन वायर जो आएका जो इन दोनों में सप्लाई देगा दोस्तों उसको लगाने की उसको कैसे लगाना है मैं आपको दिखा देता हूं पहले मैं इसको छील लेता हूं दोस्तों इसको थोड़ा सा लंबा चीलना पड़ेगा कि इतना लंबा शीलना है कि दोनों में यह इजी फीट हो जाए अब दोस्तों इसको किदर से डाल सकते हैं इससे डालीजिए इससे डालीजिए इससे यह होगा कि जो दोनों स्विच हैं उनमें दोनों में लाइन पहुंच जाए और हमें बीच में टुकुडा भी नहीं लगाना पड़ेगा एक अब देख सकते हैं दोस्तों यहां पर हमारा जो लाइन का वायर है वो भी जुड़ चुका है तो अब हमने इस तरह से जो अपने नूटर और लाइन है वो दोनों को जोड लिया है अब यह काम करने के लिए तैयार है दोस्तों मैं जल्दी से इसको एसेंबल कर लेता हूं कर दोस्तों वैसे तो मुझे अपने काम पर पूरा भरोसा है लेकिन फिर भी एक बार मैं इसको चेक कर लेता हूं कि करनक्शन सही हुए है इसके अंदर करेंट फ्लो होगा यह नहीं सबसे पहले दोस्तों मैं लाइन को ही चेक करूंगा कि यहां पर मैंने स्विच ओफ कर दिया है भी और इसको लगाया मैंने continuity बे कंटिनुडी पर ही चेक करूंगा दोस्तों यह यहां पर लाइन है और दोस्तों इसकी लाइन इस तरफ है और अब न्यूटल चेक कर लेंगे दोस्तों इसका न्यूटल इस तरफ है और यह लाइन है लाइन चेक करता हूं नहीं आ रहा नहीं आ रहा अब दोस्तों अब चेक करते हैं कि हमारा बॉर्ड सही काम कर रहा है या नहीं इसके लिए दोस्तों मैंने एक एक अपने लिए पहले ही बना रखा था अब मैं इसको इसी तरह से इसमें लगा के चेक कर लेता हूं कर दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारा एस्टेंडर बॉर्ड काम कर रहा है कि अग्यां कर देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं चार्जिंग का निसान आ रहा है कि यह सही काम कर रहा है कि दोस्तों इसको और अच्छा बनाने के लिए अगर आप एक प्लक अगर आप जोड़ देते हैं यहां पर इस सिरे पर तो बहुत ही अच्छा रहेगा इससे लूज कनेक्शन नहीं रहेगा आपको एक सहुलियत मिल जाएगी जिससे की यह कनेक्शन टाइट रहें ने तो लूज में कई बार यह होता है कि कनेक्शन लूज होने के बाद वहाँ पर स्पार्किंग सुरू हो जाती है अगर लोड अधिक होता तो वैसे अगर लोड नहीं है तो इस तरह से भी चल जाता है और दोस्तों यहां पर ध्यान में देने वाले बात एक क्यआ है कि कभी भी या करतेव अगर हो सके तो एलमुनियुम वायर का श पार्किंग करने लगती है और वह को पर से बहुत ही रल或者 होती है मतलब वह इतना लौड नहीं ले पाती है तो दोस्तों Marie मैं आपको suggestion यही दूँगा कि आप copper wire का ही इस्तेमाल करें यह बहुत ही अच्छी होती है बैस्ट होती है मतलब electricity के लिए आपको यह वीडियो कैसा लागा हमें comment के रूप में जुरूर बताईए और दोस्तों अगर इससे जुड़ा हुआ कोई सवाल यह सुजा हुए तो आप हमसे बेज जग होगे पूछ सकते हैं दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करें धन्यवाद